महिनों बाद आखिरकार हो गई अनुज और अनुपमा की बात अनुज और अनुपमा हम आपको बता दे कई महिनों से अलग हैं दूर हैं और ऐसे में अब पाखी ने वो कर दिखाया है जो कोई नहीं कर दिखा पाया पाखी ने करवा दी है अनुज और अनुपमा की बात जैसे ही पता चला पाखी को की एमदबाद जाकर भी अनुज ने बात नहीं की है अनुपमा से तो वो अपने बड़ी से मिलने के लिए एमदबाद जा पहुंची और वहाँ पर जाकर उसने फोन पर अनुज और अनुपुमा का करा दिया है मिलन क्या बात हुई है इन दोनों की और कौन से वो तीन शब्द थे जिसको सुनकर अनुपुमा के पेरो तले जमीन खिसक गई अनुपुमा को अपने कानों पर विश्वास नहीं हुआ और अनुपुमा के आसू छलक पड़े आखिर ऐसा क्या कहा अनुज ने अनुपुमा को हम आपको बताएंगे टीवी तमाशा पर लेकिन अगर आपने हमारे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजे पाकी पहुँचती ही है अनुज के घर कि उसे अनुपुमा का फोन आ जाता है वो फोन पर उससे पूछती है कि आखिरकार वो डॉक्यूमेंट्स कहां है और इसी बातचीत के दौरान उसे पता चलता है कि पाकी बड़ी के पास है फिर क्या था? पाकी कहती है अनुपुमा को कि मैं मुंबई बड़ी के पास आई हूँ क्या आप बात करोगी? और वो फोन कहती है कि स्पीकर पर ही रखा है अनुपुमा चुप हो जाती है और उसकी आखों से टपटप आसू बह रहे होते हैं अनुपुमा को एसास हो जाता है कि अनुपुमा रो रही है और उसके बाद जो है वो फोन अपने हाथ में लेता है और कहता है वो तीन शब जिसे सुनकर अनुपुमा के पैरो तले जमीन खिसक जाती है वो अनुपुमा को कहता है I am sorry हाला कि इसके बाद अनुपुमा ने कुछ और नहीं कहा ना है अनुपुमा ने और फोन दोनों ने ही कट कर दिया लेकिन अनुपुमा को sorry कहा है उससे माफी मांगी है और अनुपुमा जानती है कि sorry के पीछे का क्या है कारण क्यों अनुझ उसे sorry बोल रहा है किस बात का पश्तावा है अनुझ को और क्यूं अनुझ उस दिन बिना मिले ही उससे निकल गया और अब हम आपको बताते हैं कि बोहत जल जो है इन दोनों का मिलन होने वाला है कैसे होगा ये मिलन वो भी जानने के लिए आप बने रहे हमारे साथ लेकिन अगर आपने हमारे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजे